जय गुरुदेव। आज दिनांक 17 नवंबर सन 2022 है। महर्षि वेद विज्ञान विद्यापीठ ज्योतिष विभाग द्वारा दैनिक वैदिक panchang प्रस्तुत करते हैं। महर्षि संवत्सर 105 है, विक्रम संवत दो हज़ार उन्यासी के अंतर्गत दक्षिण अयन चल रहा है, शरद ऋतु है, मार्गशीर्ष मास है, कृष्ण पक्ष है। आज नवमी तिथि है, छः बजकर पाँच मिनट रात्रि पर्यंत रहेगी, तत्पश्चात दसवीं तिथि का प्रारंभ होगा। दिन गुरुवार है, मघा नक्षत्र है, सात बजकर के छः मिनट सायं पर्यंत रहेगा, तत्पश्चात पूर्व फाल्गुनी नक्षत्र प्रारंभ होगा। आज ऐन्द्र योग है, बारह बजकर पाँच मिनट रात्रि पर्यंत, तत्पश्चात वैधृति योग रहेगा। आज तैतिल करण है, पाँच इकतीस सायं तक, तत्पश्चात गर्करण शुरू होगा। सूर्योदय छः बजकर सैंतीस मिनट प्रातः है, सूर्यास्त पाँच बजकर तेईस मिनट सायं है। राहु काल का समय है एक बजकर तीस मिनट दिन में तीन बजे तक रहेगा। राहु काल में कोई भी शुभ कार्य नहीं करना चाहिए। विशेष में आज brischik राशि में भगवान सूर्यनारायण प्रवेश करेंगे। brischik संक्रांति है, इसका विशेष स्नान दान का विशेष महत्व होता है। इसी क्रम में द्वादश राशियों का फल, सर्वप्रथम मेष राशि। मेष राशि वाले जातकों के लिए आज का दिन स्वास्थ्य की दृष्टि से बहुत उत्तम नहीं है, वैसे आर्थिक दृष्टि से अच्छा रहेगा। कार्य क्षेत्र में विकास होगा, रुके हुए धन की प्राप्ति होगी, मन में प्रसन्नता के साथ साथ में स्वास्थ्य चिंता भी रहेगी, इसलिए अपने स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान रखें। वृषभ राशि। वृषभ राशि वाले व्यक्तियों के लिए आज का दिन उत्तम रहने वाला है। स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, मन में प्रसन्नता होगी, आध्यात्मिक यात्राएं होंगी, सुंदर रमणीक स्थानों का भ्रमण भी आप साथ में करेंगे। परिवार मित्र जनों का सहयोग आपको पूर्ण रूप से प्राप्त होगा। उद्योग कार्य क्षेत्र में विकास होगा। पारिवारिक जनों के सहयोग से कुछ नवीन कार्य भी प्रारंभ करेंगे। मिथुन राशि। मिथुन राशि का स्वामी बुध इस समय brischik राशि में विराजमान हैं। मिथुन राशि वाले व्यक्तियों के लिए थोड़ा स्वास्थ्य को लेकर के चिंताएं रहेंगी। अपने जिनको स्वास्थ्य की पहले से कुछ परेशानी है, अपने योग्य डॉक्टर इत्यादि से परामर्श लेकर लेते रहें। अपने दिनचर्या पर, खान पान पर विशेष ध्यान रखेंगे तो आपका जितना स्वास्थ्य प्रभावित होना चाहिए उस वह प्रभावित नहीं होगा। अपने बड़े लोग, गुरुजनों का, माता पिता के आशीर्वाद लेकर के कार्य करने से कार्य में सफलता होगी। प्रबंधन प्रशासनिक क्षेत्र में आपका विकास होगा और आपकी प्रशंसा समाज के साथ साथ में जहां कार्य कर रहे हैं वहां प्रमोशन इत्यादि के भी शुभ अवसर आपको प्राप्त होने वाले हैं।
कर्क राशि। कर्क राशि का स्वामी चंद्रमा है, जो कि सिंह राशि में विराजमान है। कर्क राशि वाले व्यक्तियों के लिए आज का दिन उत्तम रहने वाला है। स्वास्थ्य अच्छा होगा, धन धान्य की वृद्धि होगी, रत्न आभूषण क्रय करने के शुभ अवसर मिलेंगे। भूमि भवन से संबंधित कुछ आप लाभ प्राप्त होने के संकेत हैं, भवन खरीद सकते हैं अथवा उसके विषय में कुछ योजनाएं बना सकते हैं। अपने जीवन साथी का आपको अच्छा सहयोग मिलेगा। सुंदर और रमणीक स्थानों की यात्रा आदि भी होंगी। नवीन व्यापार के लिए कुछ नया कार्य प्रारंभ करना चाहते हैं तो उसके लिए भी आज का दिन अच्छा रहने वाला है। आप इस समय जो भी योजना बना करके कार्य करेंगे उसमें अच्छा लाभ होगा, रुके हुए धन की प्राप्ति भी होगी। सिंह राशि। सिंह राशि का स्वामी सूर्य इस समय brischik राशि में मित्र के घर में बैठे हुए हैं। सिंह राशि वाले व्यक्तियों के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा, स्वास्थ्य अनुकूल होगा, मन में प्रसन्नता होगी, मित्र बंधुओं का सहयोग मिलेगा और रुके हुए कार्य आपके संपन्न होंगे। परिवारजनों का पूर्ण सहयोग आपको प्राप्त होने वाला है। kannya राशि। kannya राशि वाले व्यक्तियों के लिए भी आज का दिन अच्छा रहेगा। परिवार मित्र बंधुओं का सहयोग मिलेगा। संतान के कार्य को लेकर के कुछ चिंतित अवश्य रहेंगे। अपने जीवन साथी का पूर्ण सहयोग आपको प्राप्त होने वाला है। अपने प्रियजनों के सप्रेम भेंट का शुभ अवसर आपको प्राप्त होंगे। कार्य क्षेत्र को लेकर के कुछ अधिक यात्रा संभव है। तुला राशि। तुला राशि वाले व्यक्तियों के लिए भी आज का दिन स्वास्थ्य की दृष्टि से थोड़ा सा चिंतित रहेगा। स्वास्थ्य पर ध्यान देने की आवश्यकता है। खान पान दिनचर्या पर विशेष ध्यान रखें। आर्थिक दृष्टि से समय अच्छा है। यदि आपने किसी को पैसा दिया है तो वह आपको वापस प्राप्त होने के संकेत दिखलाई दे रहे हैं। ऋण के रूप में लेना चाहते हैं तो वह आपको ऋण भी प्राप्त हो सकता है। ऐसी स्थिति में अपने जो कार्य है उसमें प्रगति के लिए, व्यापार की उन्नति के लिए, मित्र बंधुओं के सहयोग के लिए मन अच्छा रहेगा, उनका सहयोग भी आपको भरपूर प्राप्त होगा। brischik राशि। brischik राशि वाले व्यक्तियों के लिए भी आज का दिन उत्तम रहेगा। धार्मिक यात्रा होंगी। इस समय जो भी कार्य करेंगे उसको एकाग्रता से आप कार्य करें। जल्दबाजी के कार्य कुछ नुकसान हो सकते हैं। वाहन इत्यादि चलाने में सावधानी रखें। विवाद से दूर रख रहें। विवाद में किसी प्रकार के न फंसें।
धनु राशि। धनु राशि वाले व्यक्तियों के लिए आज स्वास्थ्य की दृष्टि से बहुत अच्छा नहीं है। स्वास्थ्य पर ध्यान देने की आवश्यकता है। खान पान पर ध्यान रखें। परिवार मित्र बंधुओं का सुख अवश्य मिलेगा। धन का कुछ अपव्यय होगा। शरीर में थकान जैसा महसूस अवश्य करेंगे। makar राशि। makar राशि का स्वामी शनि makar राशि में ही विराजमान है। makar राशि से चंद्रमा अष्टम में है। आपको सर्दी, जुकाम, खांसी इत्यादि कफ से संबंधित कुछ परेशानी संभव है। अपने स्वास्थ्य पर ध्यान रखें। कार्य के प्रति आलस्य न करें। जो कार्य जब दिया जाता है उसको समय पर पूर्ण करने का प्रयास करते हैं तो अति उत्तम रहेगा। कुंभ राशि। कुंभ राशि का स्वामी शनि है और शनि इस समय makar राशि में है, स्वराशि के विराजमान है। चंद्रमा सप्तम में है कुंभ राशि से। अपने जीवन साथी का सहयोग मिलेगा। साझेदारी के व्यापार से उन्नति होगी। मित्रों के सहयोग से अपने कार्य क्षेत्र में विकास उन्नति प्राप्त करेंगे। अकस्मात कुछ धन का अपव्यय हो सकता है, अत्यधिक खर्च हो सकता है, उसको लेकर के कुछ चिंताएं रहेंगी। सोच समझ करके धन का खर्च करते हैं तो उत्तम होगा। meen राशि। meen राशि वाले व्यक्तियों के लिए आज का दिन उत्तम रहेगा। स्वास्थ्य भी अनुकूल होगा। कोर्ट कचहरी इत्यादि के मामले में विजय मिलेगी शत्रुओं पर। स्वास्थ्य और अपने परिवार मित्र बंधुओं के सहयोग से अपने कार्य करने में आपको सफलता होगी। मन में कुछ उदासीन भाव बना रहेगा, लेकिन कुछ नज़दीकी लोगों के स्वास्थ्य को लेकर के। ये रहा द्वादश राशियों का फल। इसी के साथ अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय गुरुदेव।